नमः शिवाय। आसान उपाय हर कोई चाहता है ज़िंदगी के लिए। जैसे आजकल का फास्ट फूड हो गया कि ऑर्डर कीजिए, फूड आ गया, फटाफट खा लीजिए, आपको हाथ भी गंदे नहीं करने पड़ते हैं, पेट भी भर जाता है। लेकिन उपाय ऐसे होने चाहिए जो थोड़े से समझ में आए, थोड़े दिमाग में बैठे, थोड़े मन में बैठे और करने में आपको अच्छा लगे। मैं आपको ऐसे उपाय बताऊंगा कि लाइफ को आसान बनाएंगे और आपको अपॉर्चुनिटीज़ दिलाएंगे, आपको धीरे धीरे ग्रोथ दिलाएंगे, आपकी जितनी परेशानियां हैं उसको ठीक करेंगे। तो तभी तो आप मेरे वीडियोस देखते हैं। मैं आज एक बहुत आसान उपाय बताने जा रहा हूं आपको, सरसों के तेल का उपाय। नहीं, कोई भी टोटका नहीं है ये, मैं बिल्कुल इसमें बिलीव नहीं करता हूँ। आप इसको करके देखिए। अगर आप भगवान और ग्रहों में बिलीव करते हैं, नज़र दोष में बिलीव करते हैं, तो ये उपाय आपके लिए है। शनिदेव से कई लोग डरते हैं कि शनिदेव जो है बहुत परेशान करते हैं, उनकी ढैया, उनकी साढ़े सती हमारे लिए ना मुसीबत बन करके आई है। अपने जो दरवाजे हैं चला के देखिए, खिड़की चला के देखिए, कहीं ना कहीं उसमें आवाज़ चू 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 की आवाज़ ज़रूर आपको मिलेगी। सरसों का तेल लीजिए किसी भी शनिवार के दिन और जो उसकी हिंजेस होती हैं उसमें आप डालिए। अगर आपकी जो मशीनरी है वो फ्री फ्लो मूवमेंट नहीं कर रही है तो लाइफ में ट्रबल्स आएंगी, रुकावटें आएंगी, रिश्तों में झगड़े होंगे, पैसों में नुकसान होगा और भगवान शनि भी अप्रसन्न रहेंगे। तो जितनी भी आपकी लोहे की मशीनरी है जो कि मूवमेंट करती है, साइकिल जंक में पड़ी हुई है क्योंकि उसका मूवमेंट होना है और आपको उसको साइड कर दिया आपने, उसको काम रुक जाएंगे आपके। पुराना स्कूटर पड़ा हुआ है, सब चीज़ें पुरानी हैं, गाड़ी ऐसी है कि आपकी कई महीनों से चली नहीं है, मूवमेंट कराइए उसका, उसको फ्लो में लेकर के आइए जो आपके कंट्रोल में है, जैसे कि दरवाजे, खिड़कियां, छोटी मोटी चीज़ें, उसको ऑयल कीजिए सरसों के तेल से, तो आपके जो शनि के दोष हैं वो बहुत कम हो जाएंगे। अब आपको एक मैं तिलक बता रहा हूँ, उस तिलक को बनाइए और प्रसिद्धि पाइए। किसी भी सूरत में, किसी भी चीज़ में आप जीत जाएंगे। जॉब में जाएंगे, बिजनेस में जाएंगे तो आप जीत जाएंगे। आपने क्या करना है, कुमकुम लेनी है, कुमकुम का पाउडर लेना है, उसमें सरसों का तेल मिलाना है और उसको मिक्स कर लीजिए।
उल्टे हाथ पे रखिए, उसके ऊपर सीधा हाथ रखिए, ग्यारह, सत्ताईस या चौवन डीप ब्रीथ कीजिए। इससे जो आपकी बॉडी की ऊर्जा है वो उस तिलक में आ जाएगी। और साथ साथ थोड़ा भगवान का नाम याद कीजिए। उस तिलक को आप चाहें तो आप अपने मस्तक पर लगा सकते हैं, चाहें तो कानों के पीछे लगा सकते हैं, चाहें तो इस थायराइड ग्लैंड पर लगा सकते हैं। कहीं पर भी लगाइए, वो तिलक आपका साथ देगा और आप जीवन में सक्सेसफुल होते जाएंगे। अब एक और उपाय बता रहा हूं जिसमें आपको लगता है कि बुरी नज़र अगर घर में लगती है, बुरी नज़र अगर आपकी लाइफ में आती है, आपके ऑफिस में, बिजनेस में आती है, तो सरसों के तेल का एक दीपक जलाइए, मिट्टी का एक दीपक लीजिए। उसमें जो दीपक है वो खड़ी बाती वाला होना चाहिए, यानी कि ज्योत के टाइप का होना चाहिए, और उसमें थोड़े से लौंग डाल दीजिए। यह दीपक आप अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर भी जला सकते हैं और किसी ऐसी जगह पे जला सकते हैं जहाँ पे सबका आना जाना हो। वेस्ट की दिशा में भी यह दीपक जला सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर की जो नज़र है वो दूर हो जाएगी और आप लाइफ में एकदम फ्री होके काम करेंगे। ओम नमः शिवाय।